Good afternoon everyone, आप सभी का स्वागत है Competition Community के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। हम छत्तीसगढ़ राष्ट्रीय एवं अंतरराष्ट्रीय current affairs को डील कर रहे हैं ऑन अ वीकली बेसिस। आज इस सीरीज में हमारी बारी है छत्तीसगढ़ के current affairs को सब्जेक्टिव वे में डील करने की। आज जो हम डील करेंगे इसी पर ही बेस करके हल हम कल क्या करने वाले हैं, एमसीक्यूज हम सॉल्व करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले कल हमने नेशनल और इंटरनेशनल current affairs के एमसीक्यूज हमने डील किया था। हमने एक नया उसमें फॉर्मेट लाने की कोशिश की थी कि आप लोगों को एक दिन में वीडियोस दिया जाए, उसमें क्वेश्चंस दिया जाए, अगले दिन उनके जवाब देंगे हम। लेकिन स्टूडेंट्स के रिक्वेस्ट पर हम उस फॉर्मेट को हटा रहे हैं। अब से हमारा जो एमसीक्यू का सेशन रहेगा, सीरीज रहेगा, उसमें हम साथ साथ ही एमसीक्यूज के सवाल के जवाब भी देते हुए चलेंगे, है ना। लेकिन कल का जो हमारा छूट गया था उन आंसर्स, उसके आंसर की आप लोग मिला लेंगे। ये आपके <clears throat> वो आंसर्स हैं जो कल हमने current affairs के एमसीक्यू डील किए थे, नेशनल और इंटरनेशनल। उसमें 21 क्वेश्चन थे और ये उसके आंसर्स हैं, है ना। तो ये आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर के एक बार उसको मैच कर लीजिएगा। अगले बार से जो हमारी एमसीक्यू की सीरीज रहेगी उसका आंसर हम लोग इंस्टेंटली साथ-साथ देते हुए चलेंगे। चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। आज है हमारे लिए Chhattisgarh current affairs डे, यानी कि <clears throat> जून महीने के पहले हफ्ते में होने वाली समस्त वो समसामयिकी घटनाएं जो हमारे राज्य में हुई हैं और हमारे लिए एग्जाम उपयोगी हैं, उन सभी को हम डील करने वाले हैं। हमारा जो फॉर्मेट रहेगा, एक हम पर्टिकुलर फॉर्मेट को फॉलो कर रहे हैं। जैसे कि सबसे पहले हम देखेंगे इस हफ्ते की महत्वपूर्ण कौन-कौन सी घटनाएं हमारे राज्य में हुई हैं, है ना। कोरबा के प्रखर ने दस लोगों को दस लोगों को जीवन दान दिया। एसईसीएल की सुश्रुत योजना, छत्तीसगढ़ चुनाव के परिणाम, इसके बाद में हरित छत्तीसगढ़ योजना। ये वो महत्वपूर्ण चीजें हैं जो जून के पहले हफ्ते में हम लोगों को हमारे छत्तीसगढ़ के समसामयिकी में बनी रही हैं। इसके बाद में कुछ ऐसे चर्चित स्थान हैं जिनके बारे में हमको जानना है। एक है गंगरेल डैम, दूसरा है खल्लारी टेम्पल और तीसरा है महंत घासीदास स्मारक संग्रहालय रायपुर, है ना। इसी के साथ हमारे पास में कुछ ऐसे चर्चित व्यक्ति रहे जो हाल फिलहाल में क्या रहे हैं, समसामयिकी में बने रहे हैं, जैसे कि सरिता पैकरा, बृजमोहन अग्रवाल, विजय बघेल, तोखन साहू, राधेश्याम राठिया, चिंतामणि महाराज, ज्योत्सना महंत, महेश कश्यप, कमलेश जांगड़े, संतोष पांडे, भोजराम नाग, भोजराज नाग एवं रूप कुमारी चौधरी। ये सभी वो लोग हैं जो हमारे लिए क्या बने हुए हैं, current affairs में बने हुए हैं। इसके बाद हम देखेंगे हमारे स्पोर्ट्स से संबंधित कोई हमारे पास में कोई डेटा है क्या छत्तीसगढ़ का, तो हमारे पास केवल एक ही तथ्य है, वो है छत्तीसगढ़ के कबड्डी लीग जो हुए 2024 का, उसका क्या हो गया है, फाइनल मैच आयोजित किया जा चुका है और वहां से हमको चैंपियंस छत्तीसगढ़ के कबड्डी लीग के भी मिल चुके हैं, उनके बारे में थोड़ा सा देखेंगे। और फाइनली हमारे पास एक विविध तथ्य है, यानी कि Chhattisgarh board of secondary education से संबंधित एक कोई छोटी सी कंट्रोवर्सी हुई है जिसके बारे में हम लोगों को आज देखना है। <clears throat> तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला है हमारे पास में छत्तीसगढ़ कैडेवर पॉलिसी। अब ये क्या है? Prakhar from Korba, a 10 year boy who died in an unfortunate accident, gave new life to 10 other people through organ donation. मतलब प्रखर, कोरबा के 10 वर्षीय बालक प्रखर की दुर्भाग्यपूर्ण क्या हो गई है, दुर्घटना में मृत्यु हो गई है, लेकिन उन्होंने अंगदान के माध्यम से अपनी जान गंवा करके उन्होंने क्या किया है, 10 अन्य लोगों को नया जीवन दिया है। तो ये हमारा किसके अंदर में आ रहा है, Chhattisgarh cadaver policy. Cadaver policy क्या है छत्तीसगढ़ की, हम देखते हैं। ये जो छत्तीसगढ़ कैडेवर पॉलिसी है, ये ब्रेन डेड जो घोषित किए जाते हैं पेशेंट्स, उनके अंगदान से संबंधित जो हमारा दिशा निर्देश है हमारे छत्तीसगढ़ में, उसे ही हम बोलते हैं क्या, कैडेवर पॉलिसी या फिर छत्तीसगढ़ कैडेवर पॉलिसी। ये जो प्रखर हैं, इन्हें ब्रेन डेड घोषित होने के बाद में डॉक्टरों ने इनके पिता को या फिर इनके परिवार को अंगदान के लिए राजी किया। तो शुरुआत में इनके पिता तो मान गए थे, लेकिन माता और बाकी परिवार वालों का ये आ, मान नहीं रहे थे कि नहीं हम अंगदान नहीं करेंगे, हमारे बच्चे के अंग को हम क्यों प्रत्यंग करवाएंगे। <clears throat> लेकिन बाद में सभी ने मान लिया और फाइनली ये जो प्रखर हैं, इनके अंगों से, इनके आई बॉल से, कॉर्निया से, किडनी से, लीवर से, हार्ट वॉल्व से 10 लोगों को नई जिंदगी मिली है। फाइनली अल्टीमेटली इनकी माता का स्टेटमेंट आया कि मेरा बच्चा आज मुझे 10 अलग-अलग लोगों में देखने मिल रहा है और इन्होंने एक मिसाल कायम की है छत्तीसगढ़ में अंगदान को लेकर के, है ना। तो हम सभी को इसके लिए जागरूक होना चाहिए। किसी भी व्यक्ति की अगर मृत्यु हो जाती है तो हम कोशिश करें कि ज्यादा से ज्यादा हम अंगदान को प्रेरित करें हमारे छत्तीसगढ़ में, ताकि दूसरों को जिनका जीवन एक अधर में लटका हुआ है, है ना, उनका जीवन क्या हो सके, संवर सके हमारे अंगदान के कारण। ठीक है, तो ये है हमारे कौन, प्रखर, जो कि कहां से हैं, कोरबा से हैं, और ये छत्तीसगढ़ के यंगेस्ट यंगेस्ट कैडेवर डोनर बन गए हैं, है ना, मतलब ये अमर हो गए हैं हमारे छत्तीसगढ़ के प्रखर। अब देखिए, ये जो कैडेवर ट्रांसप्लांट प्रोग्राम है छत्तीसगढ़ में, छत्तीसगढ़ में कैडेवर ट्रांसप्लांट, कैडेवर वो है जो जिन लोगों को ब्रेन डेड बोला जाता है, ब्रेन डेड घोषित किया जा सकता है सामान्य भाषा में, जिन्हें मृत जिन्हें मृत घोषित कर दिया जाता है, उन लोगों का जल्द से जल्द, है ना, उनकी बॉडी डिकम्पोज होने से पहले उनका क्या करना चाहिए, ऑर्गन्स को ट्रांसप्लांट करने की प्रक्रियाओं को शुरू कर देना चाहिए। उसको हम बोलते हैं क्या, कैडेवर पॉलिसी। लेकिन हमारा जो छत्तीसगढ़ है ये दोनों तरीके से ट्रांसप्लांट करता है। अगर कोई व्यक्ति जीवित है और वो भी अपना अंग दान करना चाहता है तो उसके लिए भी हमारे यहाँ व्यवस्थाएं हैं, और अगर कोई व्यक्ति मृत हो जाता है तो उसके परिवार वालों की सहमति के अनुमति के बाद भी उनका ट्रांसप्लांट ऑर्गन किया जा सकता है। तो दोनों ही हमारे पास में पॉलिसीज हैं। हमारे छत्तीसगढ़ की जो ये आपका ऑर्गन ट्रांसप्लांट की पॉलिसी है, ये नेशनल ऑर्गन ट्रांसप्लांट का जो प्रोग्राम है, है ना, उससे अलाइन करता है। यानी कि हमारे राष्ट्र में भी क्या है, अंगदान का कार्यक्रम चल रहा है, मतलब प्रोग्राम चल रहा है, और उसी से ही अलाइन कर दिया गया है किसको, हमारे छत्तीसगढ़ के अंगदान की पॉलिसी को, है ना। थोड़ा सा समझते हैं इसको। जो पूरे पूरे भारत में जो अंगदान होते हैं उसके लिए जो जरूरी मापदंड है, दिशा निर्देश है, वो आपका ह्यूमन ऑर्गन ट्रांसप्लांट एक्ट उन्नीस सौ चौरानवे के माध्यम से किए जाते हैं। मतलब उन्नीस सौ चौरानवे में जो हमारी विधायिका है, भारत की संसद है, उसने एक नियम पारित किया जिसे हम बोलते हैं क्या, ह्यूमन ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन एक्ट उन्नीस सौ चौरानवे या फिर मानव अंग प्रत्यारोपण अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे। इसके माध्यम से क्या हो रहा था, सबसे पहले हमने इसे एक विधायी स्वरूप दे दिया है ना, स्टैट्यूटरी एक इसको क्या दे दिया गया, स्वरूप दे दिया गया। और दो हज़ार चौदह में फिर से जो हमारी भारत सरकार है, जिसे हम क्या बोलते हैं, एग्जीक्यूटिव विंग बोलते हैं, कार्यपालिका, हमारी जो भारत सरकार है, उसने भी एक नियम पारित कर लिया, किसका, मानव अंग और प्रत्यारोपण नियम दो हज़ार चौदह, है ना। तो ये जो दो हमारे पास में आपके क्या हैं, एक नियम है जो हमारी कार्यपालिका द्वारा पारित कराया गया है और एक अधिनियम है जो हमारी विधायिका द्वारा पारित किया गया है उन्नीस सौ चौरानवे में। इन दोनों के माध्यम से हमारे पूरे देश में क्या होता है, ऑर्गन जो ट्रांसप्लांट है उसका पूरा कार्यक्रम, दिशा निर्देश बनाए जाते हैं, किनको अलाउ होगा, किनके अलाउ नहीं होगा, क्या सभी मापदंड उनमें बनाए जाते हैं। इन दोनों के माध्यम से आपके जीवित व्यक्ति और शव दोनों के ही लिए क्या होते हैं, मापदंड निर्धारित किए जाते हैं, मतलब for both live and cadaver के लिए किए जाते हैं। अब छत्तीसगढ़ में ने क्या किया है, छत्तीसगढ़ नया राज्य बनने के बाद में ये जो आपका ह्यूमन ऑर्गन ट्रांसप्लांट उन्नीस सौ चौरानवे है, इसको यथावत हमने क्या कर लिया है, अपनी विधायिका से पारित करा करके इसे छत्तीसगढ़ Chhattisgarh transplantation of human organs act उन्नीस सौ चौरानवे हमारी विधायिका से पारित करा लिया है, यानी कि छत्तीसगढ़ अंग प्रत्यारोपण अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे के नाम से ये हमारे छत्तीसगढ़ में जाना जाता है। और वहीं छत्तीसगढ़ की जो सरकार है ये हो गई क्या, विधायिका द्वारा, विधायिका द्वारा, है ना, ये पारित करा दिया गया अधिनियम हमारे छत्तीसगढ़ में भी। और साथ साथ हमारे जो छत्तीसगढ़ सरकार है, जब 2014 में भारत सरकार ने नियम लागू किया, उसी समय ही हमारे छत्तीसगढ़ ने भी उस नियम को तुरंत स्वीकार करते हुए क्या कर लिया, छत्तीसगढ़ की सरकार ने मानव अंगों के प्रत्यारोपण नियम 2014 को भी अपना लिया, है ना। तो अगर हमसे कभी पूछा जाए कि हमारे छत्तीसगढ़ में अंग प्रत्या-, प्रत्यारोपण जो है या फिर ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन जो है, ये किन किन आधारों पर, मापदंडों पर बेस्ड है, तब हमको पता होना चाहिए। एक क्या है हमारे पास, छत्तीसगढ़ मानव अंग प्रत्यारोपण अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे, और दूसरा है छत्तीसगढ़ मानव अंग प्रत्यारोपण नियम 2014। इन पर बेस्ड है हमारा क्या, छत्तीसगढ़ में ऑर्गन ट्रांसप्लांट। और हमें ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये आपका लिटरेसी पहुंचानी है, अवेयरनेस पहुंचाना है कि अंग दान महादान है, है ना, अंग दान महादान है। हम सभी को इसको अपने लिए भी पा-, पालन करना है, अपने चित परिचित जो लोग हैं उन तक भी इन बातों को पहुंचाना है कि अगर हमारे पास में किसी के, हालांकि हम तो विश करते हैं कि किसी के साथ भी कोई ऐसी दुखद घटना ना हो, लेकिन अगर कोई दुखद घटना हो जाती है तो वो अपने जाने के साथ साथ बहुत सारे लोगों को नया जीवन दे सकते हैं। और यही उदाहरण सेट किया है किसने, 10 साल के प्रखर ने, जिसकी क्या हो गई थी, एक दुर्घटना में मृत्यु हो गई थी। आगे चलते हैं। दूसरा, हम हमको पता है हमारे Chhattisgarh election results have been released, है ना, यानी कि फोर्थ ऑफ जून जो रहा हमारा सन 2024 का, इसमें हमारे छत्तीसगढ़ में हुए जो लोकसभा के चुनाव हैं उनका रिजल्ट जारी कर दिया गया है। और इसमें जो भाजपा रही है, भारतीय जनता पार्टी बीजेपी, इसने 10 सीटें जीती हैं 11 लोकसभा सीट्स में से, और केवल और केवल एक ही सीट है जो है कौन सा, कोरबा का लोकसभा सीट, जिसको जीतने वाले कौन है, इंडियन नेशनल कांग्रेस या फिर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, है ना। Brij Mohan Agarwal from Raipur won with maximum margin, मतलब सर्वाधिक मार्जिन से जीतने वाले व्यक्ति कौन है, बृजमोहन अग्रवाल, जो कि रायपुर लोकसभा सीट से हैं। आप लोगों को ध्यान होगा यही बृजमोहन अग्रवाल जी हैं जिन्होंने विधानसभा में भी सर्वाधिक मार्जिन से क्या किया था, जीते थे। और उसके बाद में छत्तीसगढ़ में मंत्री भी हैं ये। कौन से मंत्री हैं, इसका जवाब आप लोग देंगे, है ना। छत्तीसगढ़ के मंत्री रहे हैं ये। अब ये छत्तीसगढ़ की विधायिका से इस्तीफा देकर के क्या करेंगे, ये देश की सेवा करेंगे और संसद में जाकर के हमारे छत्तीसगढ़ का, छत्तीसगढ़ के रायपुर का पूरा क्या करेंगे, प्रतिनिधित्व करेंगे।
इसके बाद में हमारे पास भोजराज नाग नामक हमारे क्या है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है लोकसभा के, जो कांकेर से जीते हैं और ये सबसे कम मार्जिन से जीतने वाले व्यक्ति हो गए हैं, जो केवल और केवल अठारह वोट से जीते हैं, है ना। तो सर्वाधिक वोटों से या सर्वाधिक मार्जिन से जीतने वाले कौन है? ये है बृजमोहन अग्रवाल। और न्यूनतम मार्जिन से जीतने वाले कौन है? भोजराम नाग, भोजराज नाग। तो बृजमोहन अग्रवाल कहां से जीते? रायपुर से। और भोजराज कहां से जीत रहे हैं? कांकेर से जीत रहे हैं। वही हमारे पास में सारा डेटा हमको मिलता है। इसके बाद में हमारे पास कुछ और ऐसे डेटा हैं जो हमारे एग्जाम उपयोगी होंगे, हमारे छत्तीसगढ़ के मतदान को समझने में हमारी मदद करेंगे। तो सबसे पहले हम इनको देख लेते हैं। हमारे छत्तीसगढ़ में जो टोटल वोटिंग परसेंटेज हुई है, मतलब जो कुल मिलाकर के मतदान हुआ है, वो हुआ है बहत्तर दशमलव आठ प्रतिशत, यानी कि पिछले बार 2019 के लोकसभा चुनावों से एक दशमलव इकतीस प्रतिशत की इसमें क्या हुई है, वृद्धि हुई है। कितनी वृद्धि हुई है? एक दशमलव इकतीस प्रतिशत की वृद्धि हुई है हमारे मतदानों में, यानी कि 2019 में इकहत्तर दशमलव उनचास, इकहत्तर दशमलव चार नौ प्रतिशत क्या था हमारा मतदान का प्रतिशत था, लेकिन इस बार कितना हो गया है, 72.8% हो गया है। इसके बाद में ऐसे कितने लोग रहे हैं जिन्होंने वोट नहीं दिया है, है ना, ये आप लोगों को बताना है। तो ये कितने हो जाएंगे आपके, सैंतीस लाख इक्यासी हजार एक सौ पचास लोग हैं जिन्होंने इस बार वोट दिया ही नहीं है, है ना। हमारा काम रहेगा कि इस जो संख्या है सैतालीस लाख इक्यासी हजार एक सौ पचास जिन लोगों ने इस बार वोट नहीं दिए हैं, इन लोगों को हमें कन्विंस करना है अपने मत अधिकार का क्या करेंगे, प्रयोग करें, है ना, क्योंकि इनके ही इनके वोट डालने से भी बहुत फर्क पड़ सकता है हमारी छत्तीसगढ़ एवं भारत की राजनीति में। Raipur Lok Sabha seat became the seat where maximum people didn't vote. Raipur विधानसभा या फिर रायपुर लोकसभा की जो सीट है वहां सर्वाधिक लोगों ने मत अधिकार का उपयोग नहीं किया, और ये कितने लोग हो गए, सात लाख अठासी हजार लोगों ने मतदान नहीं किया। और वहीं जो दूसरा है वो है बिलासपुर, यानी कि देखिए हमारे छत्तीसगढ़ के जो सबसे बड़े दो शहर हैं रायपुर और बिलासपुर, ये वही शहर हैं जहां पर सबसे ज्यादा लोगों ने वोट नहीं दिया है। तो हम किस ओर हमारे विचारों को लेकर के आगे बढ़ रहे हैं, इसको हमें इंट्रोस्पेक्ट करने की हमें जरूरत है। तीसरा जो जिला हो जाएगा वो है जांजगीर चांपा, और चौथा हो जाएगा क्या, महासमुंद, है ना। तो ये वो चार जिले हैं जहां पर सबसे ज्यादा लोगों ने मत नहीं दिया है। फिर सर्वाधिक मत कहां दिया गया, तो ये सरगुजा में दिया गया। कुल मिलाकर के 79.89 मतलब उन्यासी दशमलव आठ नौ प्रतिशत लोगों ने अपने मत अधिकार का प्रयोग किया। और वहीं जो मिनिमम वोटिंग हुई है वो बिलासपुर में हुई है चौसठ दशमलव सतहत्तर प्रतिशत। ठीक है, ये वही आपका डेटा है।
आगे चलते हैं। कुछ हमारे पास में क्या है, वृद्धि दर है हमारे पास में, मतलब 2019 से लेकर के 2024 में जो चुनाव हुए हैं इन दोनों के बीच में कितने प्रतिशत की वृद्धि दर हमें देखने मिली है मतदान में, इसका डेटा है वेरी इंपॉर्टेंट है ना। खासकर अभी जो लोग मेंस दिलाएंगे उनके लिए इंपॉर्टेंट है। मेंस में तो इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन इंपॉर्टेंट आ जाएगा ये किसमें, आपके इंटरव्यू में। और खासकर आपका जो लोकसभा सीट होगा उसका तो आपको पता होना ही चाहिए कितने प्रतिशत वृद्धि हुई, कितने प्रतिशत वहां पर आपका, कितने आपके सीट्स हैं वहां पर, मतलब एक लोकसभा सीट के पीछे कितने आपके जो विधानसभा की सीट्स हैं, कितनी एसटी सीट्स हैं, कितनी जनरल सीट्स हैं, कितनी एससी सीट्स हैं, ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए, है ना। फिलहाल देखते हैं हम लोग कितना प्रतिशत कहां पर क्या हुआ है, वृद्धि दर रही है पिछले बार से लेकर के इस बार के आपके लोकसभा चुनाव में। तो बस्तर में 2.25 प्रतिशत, राजनांदगांव में 1.38 प्रतिशत, महासमुंद में 0.51 प्रतिशत, कांकेर में 1.96 प्रतिशत वृद्धि हुई है मत मताधिकार में, है ना, मत प्रतिशत में। सरगुजा में 2.59 और ये सर्वाधिक वृद्धि है। तो हमारे छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक वोटिंग भी कहाँ हुई है, सरगुजा में, और सर्वाधिक वृद्धि भी कहाँ हुई है, तो सरगुजा में। रायगढ़ में 1.07 हुआ है। इसके बाद में जांजगीर चांपा में 1.98, कोरबा में 0.35, बिलासपुर में 0.41 और दुर्ग में हुआ है कितना, 2.0। ये वो है आपके क्या प्रतिशत वृद्धि कैसी रही है आपके लोकसभा चुनावों में 2009 से लेकर के माफ कीजिएगा 2019 और 2024 के मध्य में। इसके बाद में एक छोटा सा ओवरऑल जानकारी हमारे लिए, कुल भारत में कितने सीट्स में चुनाव हुए थे, 543 सीट्स में, क्योंकि ये किसके हैं, लोकसभा के सीट्स हैं। छत्तीसगढ़ में कितने सीट्स पर हुए थे, 11 सीट्स पर हुए थे। कितने चरणों में चुनाव पूर्ण हुआ, 7 चरणों में। छत्तीसगढ़ में 3 चरणों में। कितने दिनों तक मतदान किए गए, मतलब पहला दिन जो मतदान हुआ उससे लेकर के अंतिम दिन जो मतदान हुआ उनके बीच में कितना समय अवधि रहा, ये रहा 44 दिनों का। आज तक का सर्वाधिक सबसे लंबा क्या रहा है, ये समय अवधि रही है मतदान चरणों के बीच में। छत्तीसगढ़ में 19 दिनों तक रहा। फिर रिजल्ट्स हमारे छत्तीसगढ़ में भी और भारत में भी ओवरऑल कितने क्या रहे हैं, चौथे जून को यानी कि फोर्थ जून 2024 को रिजल्ट्स जारी कर दिए गए थे। आचार संहिता भी इस बार सबसे लंबे समय तक के लिए लागू रही। आचार संहिता हमको मालूम है किसी भी चुनाव को लेने से पहले चुनाव आयोग जो होता है, भारतीय चुनाव आयोग, वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस अपना करता है। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में डेट्स रिलीज करता है, यानी कि चुनाव कब कब होने हैं, कितने चरणों में होते हैं, ये सारी चीजों का क्या करता है, डेटा रिलीज करता है प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से। जिस दिन वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है उसी दिन से ही ये आचार संहिता लागू हो जाती है और ये तब तक लागू रहती है जब तक हमारे चुनावों का रिजल्ट नहीं आ जाता। तो कुल मिलाकर के इस बार इक्यासी दिन यानी कि 16 मार्च से लेकर के 4 जून तक इक्यासी दिनों का क्या रहा है, आचार संहिता हमारे देश में इस बार रही है, जो सर्वाधिक है। ठीक है, वही है आपका सेम डेटा है। आगे चलते हैं। अब ये हमारे लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है। हमारा भारतीय चुनाव आयोग जो है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो है, ये वर्तमान में क्या है, त्रिसदस्यीय है, थ्री मेंबर्ड है, त्रिसदस्यीय है ना। लेकिन ये हमेशा से ऐसा नहीं था। इकसठवें संविधान संशोधन जो हुआ उसके बाद आपका मत करने का या फिर वोट डालने की एज को कम कर दिया गया, 21 से कर दिया गया कितना, 18। उसके कारण ये जो चुनाव आयोग है इसके ऊपर एक जो एक्स्ट्रा प्रेशर पड़ा उसके कारण इसे क्या कर दिया गया, त्रिसदस्यीय कर दिया गया। पहला ये, पहले ये क्या था, एकल सदस्यीय एक क्या था, संस्थान था। हमारे भारत में पूर्णतः चुनाव करने की, कराने की जिम्मेदारी किसकी है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की। अब ये जो है इसके अंडर में आप लोगों को एक मुख्य निर्वाचन आयुक्त देखने मिलते हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर देखने मिलते हैं, और दो आपके क्या देखने मिलते हैं, इलेक्शन कमिश्नर्स या फिर चुनाव आयुक्त देखने मिलते हैं। तो वर्तमान में जो आपके मुख्य चुनाव आयुक्त हैं उनका नाम है राजीव कुमार, राजीव कुमार। और वहीं जो आपके जो दो अन्य कौन हैं, <clears throat> निर्वाचन आयुक्त हैं, उनका नाम क्या है, एक है आपके ज्ञानेश कुमार, ज्ञानेश कुमार, और दूसरे हैं आपके सुखबीर सिंह संधू। तो ये डेटा आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। वर्तमान में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो भारत के सभी निर्वाचनों को कराने के लिए जिम्मेदार है वो त्रिसदस्यीय है। एक इसमें आपको देखने मिलते हैं कौन, मुख्य निर्वाचन आयुक्त या फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर। दो आपको देखने मिलते हैं कौन, <clears throat> इलेक्शन कमिश्नर्स या फिर निर्वाचन आयुक्त। वर्तमान में कौन है, राजीव कुमार है मुख्य निर्वाचन आयुक्त, और ज्ञानेश कुमार और सुखबीर सिंह संधू हैं आपके क्या, चुनाव आयुक्त। ये तो हो गई बात किनकी, ये हमारे देश में या फिर केंद्रीय लेवल पर है। लेकिन जो हमारा छत्तीसगढ़ में क्या है, प्रशासनिक इकाई है जो हमारे यहाँ क्या करवाती है, चुनाव करवाती है, उसके बारे में भी हमको जानना बहुत ही जरूरी है, है ना। तो सबसे हमारा अगर हम बात कर रहे हैं किसकी, प्रशासनिक इकाई।
ये निर्वाचन प्रशासनिक इकाई है या फिर इलेक्शन एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट है ना। तो जो हमारे सबसे ऊपर में होते हैं उनको हम बोलते हैं क्या? मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी, chief electoral officer, chief electoral officer या फिर मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी। और ये वर्तमान में आपके कौन है छत्तीसगढ़ में? ये है रीना बाबा साहेब कंगाले। ये है आपकी क्या? मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी। ये आपके राज्य की सर्वोच्च अधिकारी हैं, सबसे बड़ी अधिकारी हैं जो निर्वाचन कराती हैं छत्तीसगढ़ में। इनके बाद में दो आपके पास में आ जाते हैं कौन? जॉइंट चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर्स, संयुक्त जॉइंट चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर या फिर संयुक्त, ये है आपके संयुक्त, संयुक्त मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी। एक यहां पर संयुक्त हो गए और एक और आ जाएंगे यहां पर क्या? जॉइंट सीईओ। अब एक जो इसमें से जॉइंट सीईओ होंगे ये केवल किसके होंगे? स्वीप के होंगे। अब ये स्वीप क्या है? ये एक कार्यक्रम है जो भारतीय निर्वाचन आयोग द्वारा क्या किया जाता है, चलाया जाता है, जिससे जो मत मतदान करने वाले व्यक्ति हैं उनका क्या बढ़ाया जा सकते, उनकी लिटरेसी बढ़ाई जा सके, उनकी अवेयरनेस क्या किया जा सके, बढ़ाया जा सके। Systematic voters electoral participation, systematic voters education and electoral participation इसका फुल फॉर्म है। Systematic voters education electoral participation.
ये है आपका क्या, स्वीप का फुल फॉर्म। तो एक हो गए हमारे सबसे ऊपर में कौन, मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी। जब भी हम राज्य की बात करेंगे तो हम पदाधिकारी की बात करेंगे, और जब हम राष्ट्र की बात करेंगे तो हम किसकी बात करेंगे, आयुक्त की बात करेंगे। तो जो हमारी वर्तमान में है वो कौन है, रीना बाबा साहब कंगाले। इनके अंडर में दो हमारे पास क्या है, संयुक्त मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी हैं। एक जो होंगे वो पूर्णतः किसके होंगे, ये है आपका पूर्णतः स्वीप के, मतलब स्वीप का जो कार्यक्रम चलेगा मतदाताओं को जागरूक करने का, मत प्रतिशत बढ़ाने का, ये जो पूरा कार्यक्रम चलेगा इसके, इसको पूरा संभालेंगे कौन, ये। और ये वर्तमान में कौन है, ये है doctor K R Singh. Doctor K R Singh है जो आपके छत्तीसगढ़ में किसको संभाल रहे हैं, स्वीप कार्यक्रम को संभाल रहे हैं। इसके बाद में एक और जॉइंट हमारे पास में सीईओ हैं जो आपके बाकी किसको संभाल रहे हैं, जो नॉर्मल आपका निर्वाचन संबंधित जितने भी ड्यूटीज है उनको संभाल रहे हैं। और ये है कौन, पी एस ध्रुव। इतने नाम आप लोगों को बिल्कुल याद होने चाहिए। ये हो गए कौन, ये वो नाम है जो आप लोगों को याद होने चाहिए, लेकिन जो प्रशासनिक तंत्र है ये पूर्णतः आपको याद होना चाहिए, है ना। अब इनके नीचे में आ जाएंगे कौन, ये अकेले रिपोर्ट करेंगे किनको, चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर को। अब ये जो आपके जॉइंट सीईओ हैं जो नॉर्मल आपका किनको संभाल रहे हैं चुनाव की प्रक्रियाओं को, इनके अंडर में फिर से दो कौन आ जाएंगे, उप या फिर डिप्यूटी, डेप्यूटी। इनके पास में डेप्यूटी सीईओ आ गए, यानी कि उप, उप, ठीक है। ये कौन हो गए आपके, उप मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी, उप मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी एक ये हो गए, और एक और हो जाएंगे यहां पर जिनको हम बोलेंगे उप डेप्यूटी डायरेक्टर फाइनेंस या फिर उप संचालक वित्त के हो जाएंगे ये।
और फाइनली इनके भी ये जो उप हैं इनके भी अंडर में, इनके भी इन दोनों की सहायता के लिए, इन दोनों की सहायता के लिए एक असिस्टेंट दिया जाएगा, असिस्टेंट चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर। तो ये है आप लोगों का क्या, पूरे छत्तीसगढ़ में जो चुनाव का पूरा का पूरा दारोमदार है उनको संभालने वाली प्रशासनिक इकाई है ना, प्रशासनिक इकाई है ये। सबसे ऊपर कौन आ गए? सीईओ, मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी। वर्तमान में कौन है? रीना बाबा साहब कंगाले। इसके अंडर में, इनके अंडर में कौन आ जाएंगे? फिर से दो जॉइंट चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर्स या फिर संयुक्त मुख्य निर्वाचन अधिकारी, ये आ गए। इनके बाद में कौन? जॉइंट। इस जॉइंट के बाद में कौन आ गए हमारे पास में? डेप्यूटी आ जाएंगे या फिर उप आ जाएंगे, डेप्यूटी सीईओ या फिर उप आपके कौन है? मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी। और इस तरफ आ जाएंगे डेप्यूटी डायरेक्टर फाइनेंस। और फिर इन दोनों की सहायता के लिए कौन? असिस्टेंट सीईओ, सहायक, ये हो जाएंगे सहायक मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी। एक बार हम लोग इसको हिंदी में भी लिख लें क्या? चलिए लिख लेते हैं। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी। इनके अंडर में कौन रहेंगे भाई? इनके अंडर में दो रहेंगे, कौन? संयुक्त, संयुक्त मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी। यहां पर भी सेम संयुक्त, लेकिन ये हो जाएंगे किसके? ये स्वीप कार्यक्रम के रहेंगे, स्वीप कार्यक्रम इसके पदाधिकारी हो जाएंगे। फिर ये जो संयुक्त हैं इनके अंडर में कौन आ जाएंगे? उप आ जाएंगे, उप मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी। और यहां पर उप संचालक उप संचालक वित्त। और इन दोनों की हेल्प के लिए कौन? सहायक, सहायक मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी। और ये जो प्रशासनिक तंत्र है इसमें से आप लोगों को इनका नाम याद होना चाहिए। ये है कौन? रीना बाबा साहब कंगाले। स्वीप कार्यक्रम संभालने वाले कौन है आपके? के आर सिंह। और संयुक्त संचालक कौन है? पी एस ध्रुव। इन तीनों का आपको नाम याद होना चाहिए और ये प्रशासनिक तंत्र आपको याद होना चाहिए। मेंस के लिए आप लोगों के लिए वर्तमान में जो होने वाला है उसके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। चार और आठ नंबर के क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। छत्तीसगढ़ की निर्वाचन प्रशासनिक इकाई का विवरण दें, तब आप लोगों को इसका ही क्या करना होगा, विवरण देना होगा, है ना। फिर सामान्य हमारी जानकारियां जो अभी तक हम पढ़ते आए हैं, छत्तीसगढ़ में कुल कितने सीटें हैं लोकसभा की? ग्यारह सीटें हैं। इन लोकसभा ग्यारह सीटों के अंदर में क्या है? नब्बे विधानसभा की सीटें हैं। इनमें से अनरिजर्व्ड कितने हैं? छह हैं। अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित कितनी है? चार हैं। और अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित कितनी है? एक है। तो टोटल सीट्स फोर, टोटल सीट्स इलेवन, जिसमें से अनरिजर्व्ड के लिए छह, एसटी के लिए चार और एससी के लिए एक है। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास में पूरा एक डेटा है, कौन कौन सी हमारे पास में लोकसभा सीटें हैं जिनके अंदर में कितनी कितनी विधानसभा सीटें हैं, कौन कौन सी सामान्य सीटें हैं, कौन कौन से एसटी सीटें हैं, कौन कौन सी एससी सीटें हैं। तो अगर हम लोकसभा की बात करें, सरगुजा लोकसभा के अंदर में क्या है, आठ विधानसभा क्षेत्र आ जाते हैं, जिनमें से कितने सामान्य हैं? तीन सामान्य हैं। कौन कौन से? प्रेमनगर, भटगांव और अंबिकापुर। और उसके बाद में हमारे पास में पांच एसटी हैं, प्रतापपुर, रामानुजगंज, सामरी, लुंड्रा और सीतापुर। उसी प्रकार हमारे पास में रायगढ़ का जो एसटी सीट है लोकसभा का, उसके अंडर में एक एससी सीट है, कौन सी? सारंगढ़। दो सामान्य सीट है रायगढ़ और खरसिया। इसके बाद में पांच हमारे पास में एसटी सीट्स हैं, यानी अनुसूचित जनजातियों जनजाति वर्ग के लिए आरक्षित सीट है। जशपुर, कुनकुरी, पत्थलगांव, लैलूंगा, धर्मजयगढ़, ये सभी रायगढ़ लोकसभा सीट्स के अंदर आ रही हैं। इसके बाद में हमारे पास जांजगीर चांपा है। जांजगीर चांपा में भी कितनी विधानसभा सीट्स हैं? आठ विधानसभा सीट्स हैं। कितनी सामान्य है? छह। कसडोल, अकलतरा, जांजगीर चांपा, शक्ति। इसके बाद में जयजयपुर, चंद्रपुर है ना, और दो एससी सीट्स हैं, कौन कौन सी? पामगढ़ और बिलाईगढ़। आप लोग अपने अपने जिलों का एटलीस्ट याद रखेंगे, अपने अपने किसका विधानसभा क्षेत्र और अपने अपने लोकसभा क्षेत्रों को याद रखेंगे। जिस भी एग्जाम के अभी इंटरव्यू में आप बैठेंगे अगले एक सालों तक, उस समय तक ये जो है ये हॉट टॉपिक रहेगा, आपके जिले से आपको सवाल पूछे जाएंगे। उसी प्रकार ये कोरबा में आठ विधानसभा है, चार आपके एसटी सीट्स हैं, कौन कौन सी हैं देख लीजिए।
चार आपकी जनरल सीट्स हैं, ये भी देख लीजिए। आप लोग थोड़ा सा पॉज कर करके इन सब का या तो स्क्रीनशॉट ले लेंगे या फिर अपनी कॉपी में इसको नोट कर लेंगे। बिलासपुर में क्या है, ये सामान्य लोकसभा की सीट है, जनरल लोकसभा की सीट है, जैसे कि कोरबा भी क्या थी, एक सामान्य सीट है, है ना, जनरल सीट है, उसके अंदर आठ विधानसभा है। इसी प्रकार बिलासपुर में भी कितनी है, आठ विधानसभा है, छह सामान्य है। कौन कौन सी देख लीजिए, कोटा, बिल्हा, लोरमी, बिलासपुर, तखतपुर, बेलतरा। फिर दो एससी सीट्स हैं, कौन कौन सी, मुंगेली और मस्तूरी, कोई भी एसटी सीट्स नहीं है यहाँ पर। इसके बाद फिर से राजनांदगांव जो हमारी लोकसभा की सीट है, ये भी जनरल है। आठ विधानसभा सीट्स हैं, इसमें भी छह जनरल हैं। कौन कौन से देख लीजिए, पंडरिया, कवर्धा, खैरागढ़, राजनांदगांव, खुज्जी, डोंगरगांव। इसके बाद में एक एससी सीट है हमारे राजनांदगांव के में, कौन सी है, लोक मोहला मानपुर। एक एसटी सीट है, सीट है कौन सा है, डोंगरगांव। यहाँ पर थोड़ा सा त्रुटि है, ये एसटी सीट है आपका मोहला मानपुर और एससी सीट है डोंगरगांव। ठीक है, आगे चलते हैं। सातवां है दुर्ग का, इसके अंदर में नौ कंस्टिट्यूएंसीज है, नौ विधानसभा है, सात जनरल है। कौन कौन सी है देख लीजिए, है ना, पाटन, भिलाई नगर, वैशाली, दुर्ग, रायपुर, दुर्ग रूरल, दुर्ग अर्बन, साजा, बेमेतरा। इसके बाद में दो हमारे पास में अनुसूचित जाति वर्ग के लोगों के लिए है आरक्षित, एक है अहिवारा और दूसरा है नवागढ़। तीसरा हमारे पास में फिर रायपुर के पास में कितनी विधानसभा सीट्स हैं, नौ विधानसभा सीट्स हैं, आठ जनरल है, एक एससी है। आप लोग इसको पॉज करके इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे या फिर अपने कॉपियों में इसको बना लेंगे। महासमुंद फिर से एक जनरल सीट, आठ विधानसभा की सीटें, छह जनरल, एक एससी, एक एसटी, है ना। तो इसको आप लोग पूरा कर लेंगे। कुल मिलाकर के हमारे पास क्या है, कुल मिलाकर के हमारे पास जो विधानसभा टोटल है वो कितनी है, नब्बे सीट्स हैं। और ये जो ग्यारह आपकी लोकसभा की सीट्स हैं, इन्हीं के अंडर में ये क्या है, समाहित है। कुल मिलाकर के जो हमारी विधानसभा सीट्स हैं उसमें से अनुसूचित जनजाति वर्ग के लोगों के लिए आरक्षित कितनी सीट्स हैं, तो उनतीस सीट्स हैं। अनुसूचित जाति वर्ग के लोगों के लिए आरक्षित कितनी है, दस है। और अनरिजर्व्ड या फिर सामान्य कितनी है, इक्यावन है। मतलब ये किसी के लिए भी आरक्षित नहीं है, कोई भी इसमें पार्टिसिपेट कर सकता है, है ना। अब आगे चलते हैं, हमारा जो अगला है मेजर हमारे पास टॉपिक वो है हरियर छत्तीसगढ़ या फिर ग्रीन छत्तीसगढ़ स्कीम। तो ये हमारी छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा, राज्य शासन द्वारा चलाई जाने वाली एक बहुत ही महत्वपूर्ण योजना है, जिसके माध्यम से हमारे पर्यावरण को पुनर्वास के लिए यानी कि एनवायरमेंटल कंजर्वेशन के लिए हम क्या कर सकते हैं, हर साल पेड़ लगाते हैं हम, किस पर, पायलट बेसिस पर, है ना। और उस स्कीम का नाम क्या है, हरियर छत्तीसगढ़।
इस साल हरियर छत्तीसगढ़ कार्यक्रम के तहत छत्तीसगढ़ में 2024-25 में औसतन 2431 हेक्टेयर क्षेत्र में 20 लाख पेड़ों को लगाने का क्या किया गया है, निर्धारण किया गया है। मतलब 20 लाख प्लस पेड़ लगाने का क्या किया गया है हमारे छत्तीसगढ़ में 2024-25 में निर्धारित किया गया है। और ये लगभग 2431 स्क्वायर 2431 हेक्टेयर क्षेत्र में इसको लगाया जाएगा। वर्तमान में जो आपके कौन है, वन एवं जलवायु मंत्री हैं, उनका नाम क्या है, केदार कश्यप। वन एवं जलवायु मंत्री कौन है, केदार कश्यप हैं। और हम लोगों को इन्होंने इस ये सब घोषणा की है, यानी कि तो 20 लाख से ऊपर हम पेड़ लगाएंगे, इसके लिए इतना बजट हमको लगेगा। ये सब के साथ में इन्होंने एक और बहुत महत्वपूर्ण बात कही है, और इन्होंने कही है कि के बारे में, यह है आपका मिशन बी। मिशन बी। अब हमारे छत्तीसगढ़ में हमें आए दिन न्यूज मिलती है कि मानव और हाथियों का संघर्ष हो रहा है कंटिन्यूअसली, जिसको हम बोलते हैं मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट। जो हमारे जानवर हैं, जंगली जानवर हैं, हम इंसानों ने पेड़ कटाई कर करके उनका जो रहवास है उसे खत्म कर दिया है। हैबिटेट का हमने क्या कर दिया है, डिस्ट्रक्शन कर दिया है, जिसके कारण अब ये संघर्ष हो रहा है। हमको लगता है कि हाथी हमारे शहरों में आ गए हैं, ऐसा नहीं है। हमने क्या किया है, हाथियों का जंगल काट के वहां अपना शहर बसा लिया है। तो सबसे ज्यादा जो नुकसान हमारे छत्तीसगढ़ में जान माल सब चीज का होता है, प्रॉपर्टी का, इंसानों का होता है, वो मानव और हाथी के बीच के संघर्ष में होता है, मैन एलिफेंट कॉन्फ्लिक्ट के कारण होता है। तो इससे निपटने के लिए एक मिशन बी लागू किया जाएगा हमारे छत्तीसगढ़ के 7 जिलों में। और इसमें होगा ये, जहां जहां पर भी हमारे मानव और हाथियों का संघर्ष ज्यादा होता है, उन क्षेत्रों में वहां रहने वाले जो किसान होंगे, भाई होंगे, उन सभी को क्या किया जाएगा, मधुमक्खी पालन करने के लिए प्रेरित किया जाएगा। क्योंकि ये जो मधुमक्खी होते हैं, इनके डंक से और इनके आतंक से हाथी जो होते हैं वो शहरों की ओर नहीं बढ़ेंगे, वो अपना क्या करेंगे, जंगलों की ओर वापस मुड़ते जाएंगे। तो जो आपका बॉर्डरिंग क्षेत्र होगा, बफर जोन होगा, जहां पर जंगल और आपके मानव रहवास का बफर जोन होगा, वहां पर मधुमक्खी पालन करने का क्या किया जाएगा, प्रोत्साहित किया जाएगा। और ये कितने जिलों में किया जाएगा, ये 7 जिलों में किया जाएगा। तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्या, मिशन बी। आगे चलते हैं। अगला है हमारे पास में एक 5 सदस्यीय क्या किया गया है, समिति का गठन किया गया है गवर्नमेंट ऑफ छत्तीसगढ़ के द्वारा। गवर्नमेंट ऑफ छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा 5 सदस्यीय एक आयोग का गठन किया गया है। किसके चेयरमैनशिप में या फिर किसके नेतृत्व में, राम विचार नेताम के सम, आपके नेतृत्व में, इसलिए इसे बोला जा रहा है क्या, नेताम समिति। और ये छत्तीसगढ़ सरकार को अपना रिकमेंडेशन देगी। ये तीन साल तक काम करेगी ये समिति और तीन साल बाद छत्तीसगढ़ में आरक्षण की क्या व्यवस्था होनी चाहिए इसके लिए ये क्या करेगी, छत्तीसगढ़ सरकार को सुझाव देगी। तो ये क्या है, नेताम समिति रिजर्वेशन से संबंधित क्या है, एक आयोग है जो छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा गठन किया गया है राम विचार नेताम के अध्यक्षता में। और इसके सदस्य कौन-कौन हैं? गोमती साय, गुरु खुशवंत सिंह, नीलकंठ टेकाम, गजेंद्र यादव और संगीता सिन्हा। इनकी क्या होंगी, पाँच सदस्य होंगी। आपसे क्वेश्चन डायरेक्टली पूछेगा, what do you know about Netam committee, या फिर नेताम समिति का संबंध निम्न में से किसमें है। पाँच आपको ऑप्शन दे देगा, उनमें से एक आपको चूज करना होगा। आगे चलते हैं, कुछ हमारे पास में चर्चित स्थान है जो वर्तमान में चर्चा में रहे हैं, उनके बारे में देख लेते हैं। सबसे पहला है गंगरेल बांध। गंगरेल बांध हमारे धमतरी में है और ये क्यों हमारे लिए इंपॉर्टेंट है ये देख लेते हैं। एशियाई ओपन बिल स्टॉक, एशियाई ओपन बिल स्टॉक यानी कि एशियन ओपन बिल स्टॉक, जो कि एक माइग्रेटरी बर्ड है, मतलब प्रवासी पक्षी है। इसका हजारों की संख्या में हमारे कहाँ आ गए हैं ये लोग, अभी गंगरेल बांध के डुबान के क्षेत्र में हैं। अभी जो भी धमतरी में होंगे वो जरूर इसको जा करके विटनेस कीजिएगा, है ना। ये क्या है, एशियन ओपन बिल स्टॉक नामक बहुत ही सुंदर पक्षी है जो मॉनसून से पहले पहले अपनी ब्रीडिंग करने के लिए धमतरी जिले में हमेशा आती है। तो ये यहाँ पर हजारों की संख्या में आ गए हैं और इनके आने का मकसद मतलब हमारे छत्तीसगढ़ में ये निकाला जाता है, it is an indication of arrival of monsoon in Chhattisgarh, मतलब छत्तीसगढ़ में मॉनसून का आगमन हो गया है ये माना जाता है, ये एशियन ओपन बिल स्टॉक के धमतरी में आ जाने के कारण। दूसरा हमारे पास में है खल्लारी मंदिर, जो कि कहां पर है, भीम खोज नामक गांव है, ये भीम खोज नामक ग्राम है। कहां पर है ये, महासमुंद में है। और इसी महासमुंद में क्या है ये, आ, क्यों इंपॉर्टेंट है वर्तमान में, it, it is a temple dedicated to goddess Khallari, मतलब खल्लारी माता को समर्पित एक क्या है, मंदिर है। और यहाँ प्रत्येक वर्ष चैत्र और कुंवार में, चैत्र और कुंवार की नवरात्रि में भव्य पूजा अर्चना देखने को मिलती है। साथ साथ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ पर आपकी चैत्र जो पूर्णिमा है, चैत्र पूर्णिमा में एक मेले का क्या किया जाता है, ऑर्गेनाइज किया जाता है चैत्र पूर्णिमा में हर साल, है ना। ये वो जगह है जहां पर ऐसा माना जाता है कि पांडव महाभारत काल में आए थे अपने वनवास के समय में, और यही वो जगह है जहां पर भीम का विवाह हुआ था हिडिंबा नामक एक राक्षसी से, है ना। तो ये वही जगह है, कौन सी? भीम खोज। और यहाँ पर एक पहाड़ के ऊपर में आपको ये मंदिर देखने मिलता है, खल्लारी मंदिर। तो कहाँ पर है ये? महासमुंद में है। आगे चलते हैं, महंत घासीदास मेमोरियल म्यूजियम। तो हाल ही में जो आपका महंत घासीदास मेमोरियल म्यूजियम है जो कि रायपुर में स्थित है, यहाँ पर एक डॉक्यूमेंट की प्रदर्शनी लगाई गई थी, मतलब दस्तावेजों की प्रदर्शनी लगाई गई थी। और इस दस्तावेजों की प्रदर्शनी में छत्तीसगढ़ का उस समय के सभी डॉक्यूमेंट्स आपको ऐसे प्रस्तुत किए गए थे, लोगों के सामने में रखे गए थे। स्वतंत्रता के समय में छत्तीसगढ़ में कितनी देसी रियासतें थी, छत्तीसगढ़ के कितना, छत्तीसगढ़ का कितना जनसंख्या उस समय में था, उस समय कौन से राजा यहाँ पर अपने अपने देसी रियासतों पे राज कर रहे थे, किन्होंने विलय हस्ताक्षर किया, किन्होंने विलय हस्ताक्षर बाद में किया, कौन कौन सी देसी रियासतों में कौन कौन से उनके पहनावे उड़ावे के सारे दस्तावेज थे। ये सभी दस्तावेजों को आम लोगों के लिए दो दिन के लिए क्या किया गया था, प्रदर्शनी लगा करके यहाँ पर रखा गया था। कहाँ? महंत घासीदास म्यूजियम में, जो कि कहाँ पर है आपका? रायपुर में है, है ना। तो छत्तीसगढ़ के चौदह देसी राज्यों या फिर रियासतों के एकीकरण कैंप से शुरू होने के संबंध में दस्तावेज थे। साथ साथ उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद में बहुत सारे जो हमारे रिफ्यूजीज पूरे छत्तीसगढ़ से आए थे हमारे रायपुर में रहने के लिए, उनसे भी संबंधित जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो सबके सब क्या किए गए थे, यहाँ पर रखे गए थे। At that time the population of Chhattisgarh of 14 princely states was this अट्ठाईस लाख उन्नीस हजार आठ सौ चालीस हमारे छत्तीसगढ़ की कुल क्या थी, जनसंख्या थी। कहां पर? आ, आ, भारत के आजादी के समय में। तो ये सारे दस्तावेजों को वहां पर क्या किया गया था, प्रस्तुत किया गया था। फिर हमारे पास में एक महिला है जो हमारे चर्चित रही हैं इस हफ्ते में, वो है सबसे पहली है आपकी सरिता पैकरा। ये अचानक मार फॉरेस्ट रेंज जो है आपका अचानक मार टाइगर रिजर्व, यहाँ पे डॉग स्क्वाड की क्या है, इंचार्ज है। और इन्हें महिला सशक्तिकरण के लिए इन्हें क्या दिया गया है, महिला सशक्तिकरण एवं पर्यावरण को बचाने के लिए पर्यावरण संरक्षण वीरांगना का दिया गया है अवार्ड, मतलब एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन वॉरियर का अवार्ड दिया गया है किनको, सरिता पैकरा को। और ये कहां पर कार्यरत हैं वर्तमान में, अचानक मां टाइगर रिजर्व में क्या है, कार्यरत हैं। और ये क्या है, इनका पद कौन सा है, ये फॉरेस्ट गार्ड के रूप में यहाँ काम कर रही हैं, साथ साथ ये डॉग स्क्वाड की इंचार्ज है, है ना। और ये जो अवार्ड है ये दिया गया है अहिल्याबाई होलकर की तीन सौवीं जन जयंती पर, यानी कि three hundred birth anniversary of Ahilya Devi Holkar में इनको दिया गया है। अचानक मार टाइगर रिजर्व की वन्य प्राणी।
अचानक मार टाइगर रिजर्व की वन्य प्राणी अभ्यारण्य को माफ कीजिएगा यहाँ पर ये थोड़ा सा त्रुटि हो गई। अचानक मार टाइगर रिजर्व की वन रक्षक वन रक्षण को पर्यावरण संरक्षण वीरांगना पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। ये सरिता वन रक्षक हैं और अचानक मार में डॉग स्क्वाड की क्या है, प्रभारी है। अहिल्या देवी होलकर की तीसवीं जयंती पर इन्हें ये पुरस्कार दिया गया था। इसके बाद हमारे पास में जो हमारे 11 मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं लोकसभा के लिए जो वर्तमान में चुने गए हैं, ये भी सभी हमारे वर्तमान में क्या है, आपके चर्चा का विषय है या फिर ये बोला जाए समसामयिकी में बने हुए हैं। तो ये आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, इसमें बताने जैसा कुछ खास नहीं है। एक तरफ आपको सीट्स दिए हुए हैं, लोकसभा की सीट्स, दूसरी तरफ दिए हुए हैं उसमें जीते हुए व्यक्ति कौन-कौन वहां से जीते हैं, और तीसरे में दिया हुआ है आपका वहां से किनको किनको हरा करके वो जीते हैं, और चौथे आपके कॉलम में दिया गया है वो कितने मार्जिन से जीते हैं, है ना। तो ये आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा, आप लोग इसको रट लेंगे। रायपुर से कौन जीते हैं? बृजमोहन अग्रवाल। दुर्ग से जीतने वाले व्यक्ति कौन है? विजय बघेल। जीते हैं बोलने से ज्यादा अच्छा रहेगा। ये हमारे लिए अब क्या बन गए हैं, संसद के सदस्य बन गए हैं, यानी कि सांसद बन गए। तो रायपुर के सांसद कौन है? बृजमोहन अग्रवाल। दुर्ग के कौन है? विजय बघेल। रायगढ़ के कौन है? राधेश्याम राठिया। बिलासपुर से तोखन साहू, जिन्हें और क्या बना दिया गया है, ये हमारे मंत्रिमंडल जो नरेंद्र मोदी की मंत्रिमंडल है, माफ कीजिएगा मंत्री परिषद है, उसके क्या बन गए हैं, एक सदस्य बन गए हैं मंत्री परिषद के, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के। आगे देखते हैं, सरगुजा से जीतने वाले कौन है? चिंतामणि महाराज हैं। कोरबा से जीतने वाली कौन है? ज्योत्सना महंत। और ये एकमात्र ऐसे कैंडिडेट हैं जो इंडियन नेशनल कांग्रेस से जीती हैं। इसके बाद बस्तर से जीते हैं कौन? आपके महेश कश्यप। और महेश कश्यप के बाद में कौन जीते हैं आपके? जांजगीर चांपा से कमलेश जांगड़े, राजनांदगांव से संतोष पांडे, महासमुंद से रूप कुमारी चौधरी और कांकेर से कौन? भोजराज नाग। तो ये आप लोगों को बिल्कुल रट्टा होना चाहिए, पता होना चाहिए कि आपके कौन सी लोकसभा सीट से वर्तमान में कौन हमारे क्या है, सांसद बने हैं। ठीक है, अब ये हैं आपके तोखन साहू जी। तोखन साहू जिनका जन्म हुआ है 15 अक्टूबर उन्नीस सौ उनहत्तर को, 15 अक्टूबर 1969 को। कहां पर? डिंडोरी, जो मुंगेली आपका जिला है, उस मुंगेली जिले में डिंडोरी नामक ग्राम में इनका क्या हुआ है, जन्म हुआ है। वर्तमान में इन्होंने 2024 में मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की सदस्यता ली है। कहां से? बिलासपुर से। और इन्हें क्या बना दिया गया है, एक राज्य मंत्री का दर्जा दे दिया गया है। राज्य मंत्री मतलब मिनिस्टर ऑफ स्टेट बना दिया गया है।
और इन्हें कौन सा कौन सा मंत्रालय दिया गया है? Ministry of housing and urban affairs, very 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 important. Tokhan Sahu को कौन सा मंत्री बनाया गया है? राज्य मंत्री बनाया गया है। और इन्हें कौन से मंत्रालय के अंडर में राज्य मंत्री बनाया गया है? तो सरकार के आवास एवं शहरी मामलों की मंत्रालय, आवास और शहरी मामलों का जो मंत्रालय है उसके अंडर में इन्हें क्या बनाया गया है? राज्य मंत्री बना दिया गया है। हम सभी को पता होगा कि जो हमारे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं या फिर मंत्री परिषद जिसे कहा जाता है, मंत्री परिषद, इस मंत्री परिषद का हमें उल्लेख मिलता है हमारे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 74 के खंड एक में, जिसमें बोला जाता है council of ministers to aid and advise president with prime minister at head. मतलब राष्ट्रपति को राष्ट्रपति की सहायता और सलाह के लिए एक मंत्री परिषद होगी जिसका मुखिया होगा कौन? प्रधानमंत्री। उसी के बाद हमारे अनुच्छेद नंबर 75 में बोला जाता है जो प्रधानमंत्री होगा उसकी नियुक्ति करेगा कौन? राष्ट्रपति। और फिर राष्ट्रपति ही क्या करेगा? अन्य मंत्रियों की नियुक्ति भी करेगा। किसकी सलाह पर? प्रधानमंत्री की सलाह पर, है ना। तो जनरली जब एक चुनाव होता है, आम चुनाव होते हैं पूर्ण, तब जो सबसे बड़ी पार्टी होती है, या ये बोले कि जो भी पॉलिटिकल पार्टी बहुमत साबित कर लेती है, यानी कि आपके वर्तमान में आपके लोकसभा में कितने सीट्स हैं? 543 सीट्स पर क्या हुआ है मतदान। अगर हम इसको दो से डिवाइड करें और प्लस वन कर दें तो हमारे पास कितना आ जाएगा? 272। तो ये है आपका क्या? मेजॉरिटी। अगर किसी पॉलिटिकल पार्टी को ये इतने सीट्स मिल जाते हैं, इसका मतलब हो जाता है कि वो पॉलिटिकल पार्टी क्या कर ली है? मेजॉरिटी पा चुकी है, बहुमत पा चुकी है। फिर वो पार्टी अपना नेता चुनती है और आपका जो राष्ट्रपति होता है उस नेता को प्रधानमंत्री के रूप में शपथ लेने के लिए आमंत्रित करता है। लेकिन जैसे ही किसी भी पार्टी को ये नहीं मिलता है, दो सौ बहत्तर सीटें नहीं मिलती हैं, उस समय पर राष्ट्रपति क्या करता है? अपने स्वविवेक का उपयोग करता है और जो सबसे बड़ी पार्टी होती है, जो सबसे बड़ा दल होता है संसद में, उसके नेता को बुलाता है। किस चीज के लिए? शपथ लेने के लिए। उसके बाद में उसे बोला जाता है आप अपने बहुमत को साबित करेंगे कहां पर? <clears throat> संसद भवन के फ्लोर पर, है ना। लेकिन इसमें भी प्रायोरिटी किसको दी जाती है? जो प्री पोल अलायंस होते हैं, मतलब चुनावों से पहले ही जो गठबंधन हो चुके होते हैं, उनको क्या किया जाता है? प्राथमिकता दी जाती है कि आप आइए और अपनी बहुमत साबित कीजिए।
इसी तौर पर जो हमारे नरेंद्र मोदी हैं, नरेंद्र दामोदर दास मोदी हैं, उन्हें तीसरे कार्यकाल के लिए उनके द्वारा जो बनाई गई गठबंधन है एनडीए की, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस की, उनके नेता के रूप में नरेंद्र मोदी को क्या दिलाया गया है, शपथ दिलाई गई है। तो ये कौन से आर्टिकल के तहत दिलाई गई है, ये है आपका 75। और इसमें बोला गया है क्या, अनुच्छेद 75 में राष्ट्रपति क्या करेगा, राष्ट्रपति क्या करेगा, प्रधानमंत्री की नियुक्ति करेगा। प्रधानमंत्री की नियुक्ति के बाद में वो क्या करेगा, अन्य मंत्रियों की भी नियुक्ति करेगा, लेकिन किस आधार पर, जब उसको प्रधानमंत्री क्या करेगा, सलाह देगा। उसी सलाहों में से एक और सलाह दी गई हमारे छत्तीसगढ़ के तोखन साहू जी के लिए, और इन्हें बना दिया गया है क्या, राज्य मंत्री। हमारे पास में जो पूरा मंत्री परिषद होता है, इस मंत्री परिषद में हमारे पास चार प्रकार के मंत्री हमें देखने मिलते हैं। जो सबसे उच्च रैंक के मंत्री होते हैं वो होते हैं कैबिनेट मंत्री। इन्हें हम क्या बोलते हैं, कैबिनेट मंत्री बोलते हैं। सबसे उच्च प्रकार के सबसे उच्च मंत्री होते हैं, जिनको पूरा का पूरा क्या दिया जाता है, डिपार्टमेंट दिया जाता है। एक पूरा का पूरा डिपार्टमेंट आप संभाल रहे हैं, वित्त का डिपार्टमेंट आप संभाल रहे हैं, सुरक्षा का डिपार्टमेंट संभाल रहे हैं, गृह मंत्रालय संभाल रहे हैं, है ना। ये होते हैं केंद्रीय मंत्री। इनकी संख्या कम होती है, लेकिन ये एक्चुअल सेंटर ऑफ पावर होते हैं हमारे किसके, हमारी कार्यपालिका के, ठीक है। इसके बाद में दूसरे हमारे होते हैं स्वतंत्र प्रभार वाले मंत्री, मतलब ये राज्य मंत्री ही होते हैं, स्टेट मिनिस्टर्स होते हैं, लेकिन ये इंडिपेंडेंट चार्ज वाले होते हैं। इनको किसी कैबिनेट मंत्री के अंडर में नहीं देखा जाता है। ये क्या होते हैं, इनको अलग-अलग डिपार्टमेंट दे दिया जाता है, विभाग दे दिया जाता है, और ये राज्य मंत्री के रूप में काम करते हैं कैबिनेट मंत्री के नीचे, लेकिन स्वतंत्र होते हैं, अपने डिपार्टमेंट का निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र होते हैं। और इनके बाद में आते हैं राज्य मंत्री। ये जो राज्य मंत्री होते हैं इन्हें क्या कर दिया जाता है, जो कैबिनेट मंत्री होते हैं और जो आपके स्वतंत्र प्रभार वाले राज्य मंत्री होते हैं, इनके अंडर में एक असिस्टेंट के रूप में इन्हें क्या बनाया जाता है, मंत्री बनाया जाता है। और फाइनली जो अंतिम चौथा आपका होता है वो होते हैं उप मंत्री होते हैं, जो बाकी सभी की सहायता के लिए क्या बनाए जाते हैं, उप मंत्री बनाए जाते हैं। तो आप लोगों से सवाल पूछा जाएगा कि मंत्री परिषद में मंत्री कितने प्रकार के होते हैं, तब आप लोगों को यह ध्यान रखना है मंत्री कितने प्रकार के होते हैं, चार प्रकार के होते हैं, कैबिनेट मंत्री, स्वतंत्र प्रभार वाले मंत्री, राज्य मंत्री और उप मंत्री। जो कैबिनेट मंत्री होते हैं वो राष्ट्र राष्ट्रपति की सलाह में सबसे आगे रहते हैं, अग्रणी रहते हैं, कैबिनेट की हर मीटिंग को अटेंड करते हैं। स्वतंत्र प्रभार वाले जो राज्य मंत्री होते हैं वो कैबिनेट की मीटिंग्स को अटेंड नहीं करते, लेकिन जब इनके विभाग संबंधित कोई चर्चा हो रही होती है कैबिनेट में तब ये उसे अटेंड करते हैं। राज्य मंत्री जो होते हैं उन्हें स्पेशल बुलाया जाता है, अगर उनकी जरूरत होती है तब वो क्या करते हैं, कैबिनेट की मीटिंग अटेंड करते हैं, वरना ये कैबिनेट की मीटिंग अटेंड नहीं करते और इन्हें कैबिनेट की मीटिंग अलाउ नहीं होती है अटेंड करना।
ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। स्पोर्ट्स में हमारे छत्तीसगढ़ का क्या प्रदर्शन रहा इस बार ये देख लेते हैं। इस हफ्ते हमारे यहाँ केवल एक ही महत्वपूर्ण स्पोर्ट्स की घटना हुई है खेल की, वो है छत्तीसगढ़ कबड्डी प्रीमियर लीग 2024 का समापन हो गया है। इसका जो ऑर्गेनाइजेशन था ये बिलासपुर छत्तीसगढ़ के लाल बहादुर शास्त्री मैदान में किया गया, जहां पर क्या एक और होता है हमारा छत्तीसगढ़ का राउत नाचा महोत्सव भी इसी लाल बहादुर शास्त्री, लाल बहादुर शास्त्री मैदान में किया जाता है, जो कहाँ है, बिलासपुर में है। यहीं हमारे छत्तीसगढ़ कबड्डी प्रीमियर लीग का भी क्या किया गया, समापन किया गया, ऑर्गेनाइज किया गया। और इसमें जीतने वाले जो हैं ये कवर्धा यानी कबीरधाम जिले की टीम कवर्धा सुपर किंग्स ने इसे क्या कर लिया, इसका खिताब जीत लिया है। मुंगेली हरिकेन पैशन को हरा करके इन्होंने क्या किया, ये खिताब जीता है। कुल टीम कितने रही इसमें, आठ टीमों ने पार्टिसिपेट किया और जो पहला प्रथम आने वाली टीम थी उसे एक लाख रुपए का इनाम दिया गया है ट्रॉफी के साथ में। जो सेकंड आया टीम उसे दिया गया इकहत्तर हजार रुपए ट्रॉफी के साथ में। जो तृतीय आए उन्हें इक्यावन हजार रुपए दिया गया। तो प्रथम आए कौन आपके, कवर्धा सुपर किंग्स, द्वितीय आए आपके मुंगेली हरिकेन पैशंस, तृतीय हैं आपके भिलाई स्टीलर्स और चौथे हैं आपके बजरंग फाइटर्स। इन्हें भी पुरस्कार रूप में इक्यावन हजार और इकतीस हजार ट्रॉफी के साथ में दिया गया है। ठीक है, और फाइनली हमारे लिए एक विविध तथ्य है जो हमारे लिए जानना जरूरी है, इसको भी थोड़ा सा हम डील कर लेते हैं। आप सभी को मालूम है पिछले महीने यानी कि मई में 9 तारीख को हमारे छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल जो है यानी कि Chhattisgarh board of secondary education जो है, इसने 10वीं और 12वीं के रिजल्ट्स घोषित किए। इसने अपने रिजल्ट्स घोषणा के साथ में एक उन्यासी बच्चों की मेरिट लिस्ट भी जारी की। ये वो बच्चे हैं जिन्होंने 10वीं और 12वीं में टॉप किया है। इनके नाम जारी करने के साथ साथ सा, सा, ये आपका जो छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल है, इसने इनके नाम, इनका स्कोर, इनके स्कूल के नाम के साथ साथ इन बच्चों का प्राइवेट मोबाइल नंबर भी क्या कर दिया, अपने वेबसाइट में अपलोड कर दिया। अब ये जो उनहत्तर बच्चे हमारे पास में हैं, इनमें से उन्यासी बच्चे जो हमारे टॉपर्स हैं, इनमें से उनसठ बच्चियां हैं, मतलब हमारी बालिकाएं हैं। और इन बालिकाओं का पर्सनल नंबर इन्होंने क्या कर दिया, अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड कर दिया। अब एक महीने से इन बच्चियों को तारीफों के लिए या फिर बधाइयों के लिए जितने फोन आ रहे हैं, उससे ज्यादा फोन्स और मैसेजेस इन्हें परेशान करने के लिए आ रहा है। इनके पेरेंट्स परेशान हो गए हैं, इनके घर वाले परेशान हो गए हैं, ये स्वयं भी परेशान हो गई हैं बच्चियां।
इन्हें भद्दे मैसेजेस किए जा रहे हैं, इन्हें परेशान किया जा रहा है। रात के समय में कोई समय नहीं देख रहे हैं लोग, दो बजे, तीन बजे, चार बजे फोन करके परेशान कर रहे हैं। सबसे पहले तो हम उन लोगों से अनुरोध करेंगे कि भाई आप थोड़ा सा मैच्योर हो जाइए। आप लोग क्या कर रहे हैं आपको समझ में आ रहा है? दसवीं और बारहवीं की जो बच्ची, जो मेधावी छात्राएं हैं, आप उनको फोन करके परेशान कर रहे हैं। हम अपने समाज को किस ओर लेकर के जा रहे हैं ये हमको सोचना पड़ेगा इस घटना को देखते हुए। दूसरी जो गलती हुई है छत्तीसगढ़ बोर्ड से, आप किसी का भी फोन नंबर कैसे दे सकते हैं? तो ये एक पूरा का पूरा क्या है, कंट्रोवर्सी को जनरेट कर रहा है। और कंट्रोवर्सी क्या है? Publishing of mobile phone numbers with, without permission is seen as violation of right to privacy. जो हमारे राइट टू प्राइवेसी है, हमारे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 के अंडर में हमें क्या है, हमारा मौलिक अधिकार है प्राइवेसी का, उसका हनन हुआ है यहाँ पर। अब यहाँ पर यह बोला जा रहा है कि बच्चे जब फॉर्म्स भरते हैं तो उसमें अपना सारा डिटेल भरते हैं। बच्चे अगर अपना फॉर्म्स आप लोग पे डाल करके दे रहे हैं, इसका ये मतलब नहीं है कि आप उसको कहीं पे भी पब्लिश कर सकते हैं। वो जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो पब्लिश होने के लिए नहीं है, वो आपके ऑफिशियल यूज के लिए है, पब्लिक डोमेन के लिए नहीं है। तो ये हमारे छत्तीसगढ़ में राइट टू प्राइवेसी का एक पूरा का पूरा इशू यहाँ पर क्रिएट हो गया छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल की एक छोटी सी गलती के कारण। छोटी सी तो नहीं है, एक्चुअली में ये गलती बड़ी है। अब इसको समझना ये है कि इतने बड़े-बड़े अधिकारी, इतना बड़ा हमारा क्या पूरा शिक्षा मंडल जिसके ऊपर हमारे छत्तीसगढ़ के युवाओं का भविष्य टिका हुआ है, अगर वो ऐसी त्रुटियां करेगा तो हमारे बच्चे कहाँ जाएंगे। बहरहाल हमारे लिए एग्जाम, हमारे लिए एग्जाम के लिए उपयोगी इसलिए हो जाता है क्योंकि ये मुद्दा अभी बहुत ज्यादा हाईलाइटेड है। तो मेंस में आप लोगों से राइट टू प्राइवेसी से सवाल आ सकते हैं। राइट टू प्राइवेसी को हमारे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 में कब जोड़ा गया? तो ये हमारे सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग के माध्यम से ये जुड़ा है। हमारे संविधान में इतनी फ्लेक्सिबिलिटी है कि संविधान को संशोधित करके भी हम उसमें कुछ जोड़ सकते हैं, और हमारे सुप्रीम कोर्ट को क्या बनाया गया है, गारंटर बनाया गया है हमारे फंडामेंटल राइट्स का। तो सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग्स या फिर उसके निर्णय के माध्यम से भी हमारे जो मौलिक अधिकार होते हैं उसमें कुछ चीजें जुड़ती या फिर घटती हैं। उसी प्रकार से सन 2017 में K S Puttaswamy versus Union of India का एक केस हुआ था, और इस केस में बायोमेट्रिक से संबंधित क्या किया जा रहा था, निर्णय लिया जा रहा था। आइए देखते हैं।
During the hearing of a petition that challenged the constitutional validity of Aadhaar-based biometric system, the Supreme Court of India unanimously agreed that the, uh, the right to privacy is a fundamental right as enshrined by the Constitution. The court expanded the purview of Article 21 and said that right to life and personal liberty as stated in Article 21 also includes the right to privacy. मतलब right since right since Article 21 falls under Part 3 of Indian Constitution, which deals with fundamental rights, the right to privacy thus automatically becomes a fundamental right after the judgment. Since then, the right to privacy has been a fundamental right in India. मतलब सन 2017 में सुप्रीम कोर्ट में एक केस चल रहा था जिसका नाम क्या है, K S Puttaswamy versus Union of India का एक पूरा केस चल रहा था। इस केस में सर्वोच्च न्यायालय जो हमारी है उसने बोला, ये पूरा का पूरा मामला था आपका आधार में बायोमेट्रिक्स यानी कि आपके जो फिंगरप्रिंट्स हैं उसको इनेबल करने के ऊपर में आपका पुट्टा ये पुट्टा स्वामी जी ने क्या किया था, एंड अदर्स हैं ये पुट्टा स्वामी एंड अदर्स, इन लोगों ने याचिका दायर की थी कि ये हमारे राइट टू प्राइवेसी का हनन है। और यहां से क्या हुआ, यहां से एक निर्णय निकल के आया कि जो आपका नि-, निजता का अधिकार है, प्राइवेसी का अधिकार है, ये हमारा क्या हो जाएगा, अनुच्छेद 21 भारतीय संविधान के उसका एक क्या है, इंटीग्रल पार्ट है, उसका एक क्या है, इंटीग्रल पार्ट है। और फाइनली 2017 से ही ये हमारा फंडामेंटल राइट बना हुआ है। और हमारे इस फंडामेंटल राइट को हनन किया गया है किसके द्वारा, छत्तीसगढ़, <clears throat> छत्तीसगढ़ माध्यमिक, अ, मंडल, छत्तीसगढ़ हायर सेकेंडरी या ये Chhattisgarh board of secondary education, Chhattisgarh माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा। तो ये हमारा एक कंट्रोवर्सी पूरा हमारे छत्तीसगढ़ में चल रहा था, जिसके बारे में हम लोगों को अवेयर होना जरूरी है। यहाँ पर खत्म होता है हमारा छत्तीसगढ़ से संबंधित जून के पहले हफ्ते में होने वाली जो क्या रही हैं प्रमुख समसामयिकी घटनाएं रही हैं। कल हम इसी के ऊपर बेस करके आपके लिए क्या लेकर के आएंगे, एमसीक्यूज लेके आएंगे। तब तक हमारे साथ बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम CoCo।